नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. अगर सूर्य की कृपा हो जाए या कुंडली में सूर्य मजबूत हो जाए तो व्यक्ति बीमारियों से, तकलीफों से मुक्ति पा जाता है। और जब भगवान श्री हरि धरती पर भगवान श्री राम के रूप में अवतरित हुए थे तो वो भी अपने दिन की शुरुआत सूर्य देव की पूजा करके ही करते थे। सूर्य को प्रत्यक्ष देवता माना जाता है, जो सब कुछ देखने और सुनने वाले हैं, क्योंकि हर कोई इनके साक्षात दर्शन कर सकता है। और सूर्य देव को जल अर्पित कर आप पितृदेवों को भी प्रसन्न कर सकते हैं। सूर्य को पिता का दर्जा प्राप्त है। रविवार के दिन भगवान सूर्य की आराधना करने का विशेष विधान है, क्योंकि सूर्य की सिर्फ अगर आप आराधना करें तो नौ के नौ ग्रह उत्तम फल देने लगते हैं। लेकिन आज हम विशेष प्रयोग बताएंगे। अगर संतान की तरक्की चाहते हैं, संतान प्राप्ति की कामना है, जीवन में सुख वैभव ऐश्वर्य चाहिए, मान सम्मान चाहिए, नौकरी व्यापार में उन्नति चाहिए, तो एक छोटा सा प्रयोग आप रविवार के दिन से करना शुरू कर दें। तो इस दिन एक विशेष प्रयोग किए जाते हैं। जायफल आपको तो पता होगा, एक प्रकार का मसाला है, गरम मसाले में यूज होता है। इसका पुष्प को जावित्री कहते हैं। और जायफल जो होता है वो उसको आप हाथ में लेकर एक मंत्र बोलिएगा और मंत्र बोलने के बाद घर के पूरब दिशा में रख दीजिएगा। रिंग ओम भुवनेश्वराय सर्वलोक विभूषणाय नमः शिवाय। रिंग, एक बार फिर से सुन लें। रिंग ओम भुवनेश्वराय सर्वलोकाभिभूषणाय नमः शिवाय रिंग। तो इस मंत्र का आप जप करें और जायफल को इस मंत्र का जप कम से कम पांच बार कीजिएगा और जायफल को अपने घर में ही पूरब दिशा में रख दे, उसको रहने दे, पूरे महीने रहने दे। ये जो है ना आपके घर परिवार में खुशियां लेकर आएगा। जीवन में धन, यश, मान, सम्मान, सुख, संपत्ति की कभी कमी नहीं होगी। तो उसके बाद आप भगवान सूर्य की पूजा करेंगे। तो सूर्य देव को आप जब जल अर्पित करेंगे तो विधि विधान से करेंगे, अपनी मनोकामना के अनुसार मनोवांछित फल की प्राप्ति के लिए इच्छाओं के अनुसार आप सूर्य को जल अर्पित करते समय लोटे में वस्तु डालकर अर्पित करें, कृपा भी मिलती है। देखिए, किसी भी तरह की स्वास्थ्य की समस्या के पीछे सूर्य ही होता है और सूर्य के मजबूत होने से जीवन की लगभग सभी समस्याएं समाप्त हो जाती है। समस्त सृष्टि के ऊर्जा और प्रकाश का कारक भी सूर्य हैं और सूर्य को स्वास्थ्य, राज्य, दवाई, पिता, खाने पीने की वस्तु का कारक भी माना जाता है।
अब भगवान सूर्य जो हैं वो नाम यश राज्य पद भी देते हैं और सूर्य के मजबूत होने से जीवन की लगभग सभी समस्याएं समाप्त हो जाती है। इसीलिए सूर्य को मजबूत करने के लिए सबसे सरल तरीका है उनको जल अर्पित करना, उनके मंत्र जप करना। तो सूर्य को जल देने के बहुत ही सिंपल तरीका है। देखिए, इससे क्या होता है, आपका सूर्य अनुकूल हो जाता है, नौ के नौ ग्रह मजबूत हो जाते हैं। सूर्य को सर्वति साक्षी भूतम कहा जाता है, यानी सब कुछ देखने और सुनने वाले देव। आप चाहें तो नदी में स्नान करके भी अर्घ दे सकते हैं, जल दे सकते हैं और घर में भी दे सकते हैं, लेकिन उगते हुए सूर्य को जो अर्घ देना है वो सबसे अच्छा होता है। सुबह सूर्योदय से सुबह आठ बजे तक में आप जल दे दें तो ज़्यादा आपको शुभ फल मिलते हैं। तो आज हम आपको सिंपल तरीके से बताएं। देखिए, लोटे आपके मिट्टी के बड़े पात्र में आप जल अर्पित कर सकते हैं अगर घर में वैसा व्यवस्था नहीं है तो। तो सुबह जल्दी उठकर आप स्नान वगैरह करके आप अर्घ दें और जब सूर्य की रोशनी चुभने लगे तब जल देने से उतने फ़ायदे आपको नहीं मिलते। बिना स्नान किए सूर्यदेव को जल भूल कर भी मत चढ़ाइए। और अगर जल चढ़ाने के बाद इसके छींटे पैरों में पड़ते हैं तो हालांकि हल्के फुल्के पड़ रहे हैं, आप किसी चीज़ में जैसे कि मिट्टी के गमले हैं, पौधे हैं, उसमें डाल रहे हैं, हल्के फुल्के पड़ रहे हैं तो दोष नहीं है, लेकिन डायरेक्ट नहीं करें, इसका ध्यान रखना है। अब सूर्यदेव को अगर आप जल अर्पित करते हैं तो आपका पिता का साथ आपको लंबे समय तक मिलता है और परिवार में विशेष सम्मान भी मिलता है। शिक्षा और एकाग्रता के लिए यानी जो विद्यार्थी हैं वो सूर्यदेव को अगर जल अर्पित करें तो आप जल में ब्लू कलर का इंक, याद रखिए, जल में ब्लू कलर का इंक, फाउंटेन पेन में जो इंक भरा जाता है ना, आपको मार्केट में मिल जाएगा, आप ले आइए। ज़्यादा नहीं डालना है, दो चार बूंद डाल दें जल में और उसी को अर्पित करें। दोनों हाथों को सर से ऊपर उठाएं, दोनों हाथों से लोटो, लोटे को पकड़ें और धीरे धीरे पतली सी धारा गिराएं और सूर्य को उसी धारा के बीच से आप देखें। देखिए, रविवार के दिन भूल कर भी लाल मसूर की दाल मत खाइएगा, नहीं तो आपके पूजा का फल भी आपको नहीं मिलेगा और तमाम एकादशी व्रत के तो पुण्य वैसे भी नष्ट हो जाने हैं। सूर्य, रविवार के दिन लाल मिर्च और लाल साग भी नहीं खाना चाहिए और शास्त्र तो ये भी कहता है कि रविवार के दिन मछली नहीं खाना चाहिए। कहने का तात्पर्य, आप इस दिन कुछ नियमों का पालन कर सकते हैं। अगर आप वैवाहिक जीवन चाहते हैं कि शीघ्र विवाह हो या सुखद वैवाहिक जीवन हो, तो सूर्यदेव को जब जल अर्पित करें तो उसमें एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित करें तो आपका वैवाहिक जीवन भी अच्छा होता है और शीघ्र विवाह भी आपके होते हैं।
अब दूसरी तरफ अगर आप जीवन में सभी चीज़ों में लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो सूर्यदेव को प्लेन वाटर अर्पित करें, सादा जल, कुछ मत डालिए, सिर्फ प्लेन वाटर आप अर्पित करें, चारों दिशाओं से आपकी सुरक्षा होगी। वैसे एक चुटकी चंदन डालकर भी अर्पित किया जा सकता है। अगर आप कोई मीठी वस्तु जैसे कि मिश्री है डालकर अर्पित करते हैं तो जीवन में खुशियाँ आती हैं। गुड़ डालकर अर्पित करते हैं या गुड़ डालकर अर्पित करने का विधान नहीं है तो आप वहीं पर कहीं साइड में रख दें, चींटियाँ खा लेंगी और आप जल अर्पित कर लें, सादा जल। अगर आपके जीवन में आपको लगता है कि कर्जे बहुत हो गए या फिर कोई आपका पैसा ले लिया है, फंस गया, दे नहीं रहा या धन की मुश्किलें हैं, तो आप लाल मिर्च के बीज आपको मार्केट में मिल जाएगा, आप थोड़ा सा, आप चाहें तो घर में भी निकलवा सकते हैं। लाल सूखा हुआ मिर्च का बीज थोड़ा सा निकलवा के किसी चीज़ में स्टोर कर लें और रोज़ एक चुटकी उठाएँ या फिर ग्यारह दाने बीज लेकर जल में डालकर भगवान सूर्य को अर्पित करें और उनसे प्रार्थना करें तो धन की मुश्किलें दूर होती हैं, कर्जों से राहत मिलती है, फंसा हुआ रुका हुआ धन मिल जाता है। सूर्यदेव को जब आप जल अर्पित करते हैं, अगर अक्षत मिलाकर अर्पित करें और अक्षत के साथ तिल भी डाल दें तो पितृदोष शांत हो जाता है, पितरदेव की बाधाएं शांत हो जाती हैं और उनका आशीर्वाद मिलता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका स्वास्थ्य अच्छा रहे तब सूर्यदेव को जल अर्पित करते समय जल में रोली या फिर लाल चंदन थोड़ा सा डालकर फिर जल अर्पित करें तो आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। और काला तिल अर्पित, सिर्फ काला तिल अर्पित करते हैं तो पितृदेव शांत हो जाते हैं, उनको मुक्ति मिलती है, तृप्ति मिलती है और आपके जीवन में जो भी बाधाएं हैं पितृदोष के वो समाप्त हो जाते हैं। लाल गुड़हल का पुष्प डालकर अगर अर्पित करें तो शत्रु विरोधी भी शांत रहते हैं और नौकरी, इंटरव्यू वगैरह में भी आपको सफलता मिलती है। तो सूर्यदेव को अर्घ देते समय तमाम चीज़ें आप, अब बहुत सारे दर्शकों का ये भी सवाल होता है कि क्या सब कुछ एक साथ डाला जा सकता है? देखिए, डाला तो जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा कि तांबा का लोटा सबसे ज़्यादा अच्छा होता है और सूर्यदेव को जल अर्पित करने से आपके अंदर एक एनर्जी आती है, रोगों का नाश होता है, आयु वृद्धि होती है, सुख बढ़ता है। इसीलिए सुबह सुबह ही अर्घ दें तो बढ़िया है। और सुबह अगर जल अर्पित करते समय कुछ चीज़ें आप लोटे में डाल देते हैं तो कई गुना, कई लाख गुना फल आपको मिलता है। तो वैसे तो सूर्यदेव को जल चढ़ाने का महत्व और फायदे पौराणिक कथाओं में भी मिलता है, क्योंकि सूर्यदेव को रोजाना जल अर्पित करने से घर में सुख शांति आती है, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहता है। और अगर आपके घर के आसपास ऐसा नहीं है व्यवस्था तो ऐसे में सूर्यदेव को स्मरण करें और फिर आप जल अर्पित करें। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि सूर्य उदित हो चुके हों आकाश मंडल में, तो सूर्य और शिवलिंग दोनों पर ही आप जल में चंदन डालकर अर्पित कर सकते हैं। सूर्यदेव को लाल चंदन डालकर और शिवलिंग पर सफ़ेद चंदन डालकर।
सूर्यदेव को लाल कनेर के पुष्प भी अर्पित कर सकते हैं और साथ ही साथ एक ऐसा मंत्र जो आपकी कामनाओं की पूर्ति करता है और वो है गायत्री मंत्र। आपको तो पता है गायत्री मंत्र, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ये मंत्र 27 बार रोज पढ़िए। जीवन में कभी ऐसा कोई मोड़ ही नहीं आएगा कि आप अकेले हैं, भगवान हमेशा आपके साथ रहेंगे। तो मंत्र जब पढ़ लें 27 बार, इसके बाद सूर्यदेव के चित्र की प्रदक्षिणा करें। आप अगर उन घर में आप जल अर्पित कर रहे हैं तो। और रविवार के दिन कुछ तमाम जो हमने आपको बताया उन चीज़ों का आप त्याग कर दीजिएगा। और साथ ही संतान सुख की वृद्धि होती है, प्राप्ति होती है।
सूर्यदेव को जल अर्पित करने से नौ ग्रह की भी कृपा रहती है। जब भी आप सूर्य की जल अर्पित करें सूर्य को, इसके बाद तीन परिक्रमा वहीं पर खड़े होकर कर लें और मनोवांछित फल प्राप्त करने के लिए गायत्री मंत्र वहीं पर खड़े होकर सत्ताईस बार जरूर पढ़ें। फिलहाल विदा लेंगे, धन्यवाद।